लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को, दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले टूटी है, शामनगर और रामनगर में एक मंजला मकान तक दूब में आ गए, जिस से लगभग सव परिवारों की ग्रहस्ती बरबाद हो गई, इन परिवारों के पास खाने का समान तक नहीं बचा, वहीं दो व्यक्ति पानी में दूब गए, शहर में जहां देखो वहां पान होने से आम जन्वरी जीवन बुरी तरहें प्रभावित हुआ है, सेक्डों घरों को नकसान होना बताया जा रहा है, निचले हिस्सों में घरों में बंधे कई पशुओं की दूब कर मौत हो गई, कुछ पशुओं को सुरक्षित बचा लिया गया, लोगों ने बमुश्किल सुरक्षित स्थानों पर पहुच कर अपनी जान बचाई, वार्ड नमबर 18 में लोगों के घरों में 4 फीट तक पानी भर गया, जिससे उनके घर का समान पानी में तेरने लगा, बताया जा रहा है कि बेगमगनच के वार्ड नमबर 18 में निर्माना धीन पुलिया बनने के का पानी की निकासी नहीं होने से ऐसे हालात बने, लोगों के घरों में 4 फीट तक पानी भर गया और उनका रसोई गया सिलेंडर से लेकर सारे घर के समान पानी में तेरते नजर आए, खास बात ये कि इतनी तबाही के बाद भी प्रशासनिक अधिकारी समय से मौके पर नहीं पहुँचे, सामाजे कारकरता लोगों की मदद और भूजन का इंतजाम कर रहे हैं, अधिकारियों ने सुबह स्थिति का जायजा लिया, लेकिन राहत के कोई विशेश इंतजाम नहीं किये, फिलहाल लोग अपने आपसी सहयोग से ही इस परिशानी से निपटने का प्रयास कर रहे हैं, अपने स्तर पर पानी से बचने और खाने की विवस्था में लगे हुए हैं, पानी में डूबे दो यवक जानकारी के अनुसार राय सेन जिले के भोजपूर्क शेत्र में कलिया सुथ स्टाप डेम में दो यवक डूबे, एक को सुरक्षत बाहर निकाला गया, पर दूसरे व्यक्ति की तलाश जारी है, जिसके लिए रेस्क्यू आपरेशन जारी है।